नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आप लोगों का हमारे चैनल पर। दोस्तों आज हम आए हैं महाराष्ट्र का पुणे डिस्ट्रिक्ट में। आइए जानते हैं यहाँ पर किस प्रकार से dairy farming की जाती है, कितनी काऊ है, कितना मिल्क प्रोडक्शन होता है, हरे चारे में क्या क्या, उसके साथ में dairy farming को कर करने से पहले किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और किस प्रकार से हमारा डेयरी फार्म का पूरा प्लानिंग होना चाहिए। आज हमारे साथ हैं, नमस्कार सर, क्या नाम है अपना,
नंदराज मेमाने।
क्या एड्रेस है यहाँ का?
पूना डिस्ट्रिक्ट बारामती तालुका में आता है।
अच्छा, ये बताएं सर, कितना पुराना डेयरी फार्म है ये?
हम्म। अभी दो साल से।
दो साल से है। उससे पहले आप क्या करते थे?
पहले मेरा पढ़ाई चालू था। हम्म।
पढ़ाई चलती थी। क्या कंप्लीट किया है आपने?
मैंने सिविल इंजीनियरिंग कंप्लीट किया है।
कंप्लीट कर लिया है।
कंप्लीट कर लिया।
अच्छा, तो अभी लगभग इस फार्म को स्टार्ट कितने दिन हो चुके हैं स्टार्ट किए वो?
दो साल कंप्लीट हो गए। हाँ।
दो साल हो गए। शुरुआत में कितने एनिमल लाए थे आप?
अब दस थे पहले।
दस थे।
हम्म।
कौन सी ब्रीड थी?
H F.
H F.
हम्म।
कहाँ से परचेस की थी आपने?
पच्चीस यहाँ के लोकल के किए थे।
अच्छा, और उसके बाद में अभी प्रेजेंट में कितने एनिमल है यहाँ पर?
हाँ। अभी फिफ्टी एनिमल्स है।
फिफ्टी हैं।
हम्म।
कौन सी ब्रीड है?
एच एफ।
एच एफ है।
हम्म।
तो उसके बाद में आपने कहाँ से पशु पशु परचेस किए?
पंजाब से परचेस किए थे पहले।
पंजाब से।
हम्म।
कितने परचेस किए आपने?
पच्चीस परचेस किए थे।
पच्चीस।
हाँ।
कौन सी ब्रीड ली थी आपने?
H F.
H F.
H F ली थी।
Punjab में कहाँ पर?
लुधियाना में।
लुधियाना, ओबराय डेयरी फार्म।
हाँ। ओबेरा डेयरी से।
सभी काऊ उन्हीं से लिए?
उन्हीं से लिए सभी।
जितना बोला गया है इतना मिल्क का प्रोडक्शन होता है कि कम होता है?
हाँ होता है होता है। नहीं नहीं होता है।
होता है।
होता है उतना।
और प्राइस रेट रेट वाइज किस प्रकार से ठीक है?
रेट तो सबका अलग अलग रहता है। हाँ वो ब्रीड जैसी है वैसा रेट रहता है ना।
सबका अलग अलग रहता है। अच्छा, अभी लास्ट में कब आपने ख़रीदा था?
अभी मैंने जनवरी में ख़रीदा था।
अच्छा, जैसा अभी आपने बताया कि फिफ्टी एनिमल आपके पास है, तो ये बताएं कि अभी कितने मिल्किंग में है?
हाँ। अभी फोर्टी फाइव मिल्किंग में है।
फोर्टी फाइव मिल्किंग में है। कितना प्रोडक्शन होता है?
आठ सौ पे बीस तक डेली।
आठ सौ बीस लीटर डेली, मतलब चार सौ एक टाइम का हो जाता है ये।
हाँ डेली। हाँ।
और ड्राई कितनी काऊ है?
ड्राई तो फाइव का हुआ हाँ कंप्लीट ड्राई।
अच्छा सर, जैसा आपने बताया आठ सौ लीटर पर डे का प्रोडक्शन है, क्या रेट में दूध जाता है ये?
अभी थर्टी फाइव लीटर।
थर्टी फाइव में जाता है।
हम्म।
कहाँ जाता है?
यहाँ का ही लोकल। हाँ।
लोकल जाता है। तो अगर थर्टी फाइव के रेट में जाता है और आठ सौ लीटर पर डे प्रोडक्शन है, तो मंथली अगर इनकम की बात करें या मंथली टोटल सेलिंग की बात करें तो कितना होता है?
एट लाख तक होता है।
हाँ? आठ लाख।
हाँ।
आठ लाख के समथिंग हो जाता है महीने का।
समथिंग हो जाता है। हाँ।
आ, इसमें से सूखा चारा, हरा चारा, लेबर लेबर की कॉस्ट, मेडिसिन, दवाइयाँ, फार्म मैनेजमेंट, इसमें आठ लाख में से कितना आपका कॉस्ट आ जाता है?
पच्चीस से तीस परसेंट बचता है प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट।
पच्चीस से तीस परसेंट प्रॉफिट है।
हाँ। प्रॉफिट है।
ऐसे लोग तो बोलते हैं फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट है, ऐसा क्यों?
नहीं इतना नहीं रहता, फिफ्टी परसेंट तो नहीं रहता।
तो वो ऐसा क्यों बताते हैं फिर?
अब उनको ही मालूम। हाँ मेरा पच्चीस से तीस परसेंट रहता है।
अच्छा, आपका पक्का है कि पच्चीस तीस परसेंट होता है।
हाँ।
आ, सर ये बताएं कि आ, इस फार्म को मैनेज करने में कितने वर्कर रखे हैं आपने?
हाँ, दो वर्कर है।
दो वर्कर पूरे फार्म को मैनेज करते हैं।
हाँ। पूरे फॉर्म को मैं
मिल्किंग हाथों से होती है या फिर मशीन से?
मल्किंग मशीन से।
कौन सी कंपनी की है?
मशीन दिलावल का है।
डिलेवाल का है।
हम्म।
कितने बकेट में चलती है?
फोर बकेट का है। हाँ टोटल एट बकेट्स है, दो मशीन है।
फोर बकेट का है। एट बकेट्स हैं, एक साथ में आठ गायों का दूध निकल जाता है।
हाँ। आठ गाय का।
सर ये बताएं अभी आप हरे चारे में क्या दे रहे हैं?
हरे कारे में ज्वार रहता है और नेपियर रहता है। हाँ।
नेपियर रहता है। और सूखे में
हरा सूखे में तूड़ी रहती है ज्वार का।
ज्वार का तूड़ी, गेहूं का तूड़ी नहीं मिलता इधर।
हाँ। नहीं गेहूँ का तूड़ी नहीं इधर मेरे को।
दोस्तों यहाँ महाराष्ट्र में गेहूं का उत्पादन कम होता है किसानों के पास, इसीलिए यहाँ पर जो ड्राई में है वो सूखा ज्वार हुआ या मक्का हुआ उसको सूखा ड्राई करके दिया जाता है तूड़ी के रूप में। सर ये बताएं कि अभी आप साइलेज स्वयं का बनाते हैं, कंपनी से खरीदते हैं?
नहीं खुद का बनाते हैं।
कितना बनाते हैं आप?
अभी तो मेरे पास अस्सी टन है।
अस्सी टन है, मतलब छः मंथ का बना लेते हैं आप।
हाँ। हाँ।
और जैसे आपके पास हमने वीडियो में देखी टीएमआर मशीन भी है, तो ये कितने में लाए थे आप?
ये तो पाँच लाख तीस हज़ार की। हाँ।
पाँच लाख तीस हज़ार का। कौन सी कंपनी का है?
वो देवे का है पंजाब से ही लेके आए थे। हाँ।
पंजाब से लेके आए थे। कब खरीदा आपने?
इसको दो महीने हुए अभी अभी ख़रीदा है।
अच्छा, आपने सिविल इंजीनियर किया हुआ है, तो आप दूसरी फील्ड में नहीं जाते हुए dairy farming में क्यों आए? क्या सोचा आपने इसमें?
पहले से ही इंटरेस्ट था इसमें इस हाँ।
पहले से ही था। अच्छा, आपने कहीं से इसमें स्टडी किया है या फिर अपने फार्म पर प्रैक्टिकली चल रहा है?
अपने प्रैक्टिकली चल रहा है सर। हाँ।
फार्म पर चल रहा है। कैसे रिजल्ट आ रहे हैं?
रिज़ल्ट तो बहुत बढ़िया अच्छा है।
अच्छा, डे बाय डे हर नए दिन नया सीखने को मिल, नया होता है।
कुछ नया सीखने को मिलता है हाँ।
हाँ सर ये बताएं कि जैसे हम आपका फार्म देख पा रहे हैं, बहुत ही अच्छी प्रकार से इसका पूरा स्ट्रक्चर बनाया गया है। अगर इन्वेस्टमेंट की बात करें तो कितना इन्वेस्टमेंट, मतलब कितना खर्चा आया है इसमें?
इसमें पूरे शेड को तो बीस लाख के आसपास हाँ।
बीस लाख के आसपास। अच्छा, और टोटल आपके जो एनिमल है अगर पर्चे उनकी टोटल अगर कीमत लगाई जाए तो?
उनको तो गाय की तो कीमत एक लाख से दो लाख तक की भी है हाँ।
दो लाख तक। आप आपके फार्म पर आपने ब्रीड तैयार की है?
हाँ की है ब्रीडिंग पर काम करते हैं।
ब्रीडिंग पे काम करते हैं? एक काफ को तैयार करने में किस प्रकार का डाइट प्लान होता है?
उसको तो पूरे तीन महीने तक तो दूध ही देता है हाँ उसका और स्टार्टर हाँ स्टार्ट तीन महीने तक और फिर जब तीन महीने के बाद उसको खाना सूखा और हरा मिला के मिक्स करके देते हैं हाँ और उसको ग्रोवर फ़ीड देते हैं।
अच्छा, स्टार्टर तीन महीने तक। अच्छा, देते हैं। अच्छा, अभी आपके पास सबसे हाई यील्ड एनिमल जिसका रिकॉर्ड आपको बताओ।
उसको तो फोर्टी लीटर है फोर्टी प्लस है हाँ।
फोर्टी प्लस चल रहा है। अभी आप नई ब्रीड नई हीपर कितनी तैयार की है आपने?
अभी सिक्सटीन ही पर से नहीं हाँ तैयार कर रहा हूँ।
अच्छा, तैयार कर रहे हैं आप, लगभग कंसीविंग में है वो या फिर अभी छः महीने की हीपर?
नहीं अभी छः महीने की है हाँ पाँच से छः महीने की।
अच्छा, कितना बॉडी वेट पे आप उसको कंसीव कराएंगे?
उसको तो साढ़े तीन सौ प्लस के हाँ।
साढ़े तीन सौ प्लस। कितना दूध मिल्क कितना दिया उसको शुरुआत में आपने?
उसको दस परसेंट बॉडी वेट के दस परसेंट मतलब पाँच छः छः लीटर तक।
दस परसेंट देते हैं। मिनरल मिक्सचर कौन सी कंपनी का यूज़ करते हैं आप?
एम एस डी का रहता है हाँ।
एमएसडी का। और जैसे फीड में दानों में कॉन्सेंट्रेट में क्या देते हैं आप?
कॉन्सेंट्रेट में कारगिल कंपनी का जो आता है आठ हज़ार करके वो देते हैं हाँ।
अच्छा, आठ हज़ार। अच्छा रिजल्ट है उसका, प्रोडक्शन आता है?
रिज़ल्ट बढ़िया है हाँ।
लोग बोलते हैं कि कंपनियों में जिनके जो हम खिलाते हैं, फीड खिलाते हैं, उससे प्रोडक्शन अच्छा नहीं होता है, तो क्या मानना है आपका?
वैसा तो नहीं है अपने खुद का बनाया तो अच्छा ही आता है हाँ लेकिन हमारे इधर वो रॉ मटेरियल नहीं जो अवेलेबल होता है।
खुद का अच्छा आता है। अभी आपको फार्म चलाने में किसी प्रकार की कोई गंभीर समस्या जैसे थनैला हुआ या मैस्टाइटिस या फिर फीवर हुआ, किसी प्रकार की पशुओं में कोई गंभीर समस्या जो आपको परेशान करती हो?
नहीं ऐसा कुछ नहीं है अभी तो नहीं है।
ऐसा कुछ नहीं है। वैक्सीनेशन कितनी बार कराते हैं आप एक साल में?
एक साल में तीन बार वैक्सीनेशन होता है हाँ।
तीन बार। कौन कौन से वैक्सीनेशन?
वो एफ़ एम डी का रहता है थाई थाइलेरिया का रहता है हम्म।
अच्छा जी, अच्छा सर ये बताएँ कि आप आगे इस फार्म को कहाँ तक ले जाना चाहते हैं? कितने एनिमल आप लास्ट इसको कितने बढ़ाएँगे?
अभी तो इस फार्म की कैपेसिटी सौ एनिमल की है।
सौ एनिमल की है।
हाँ अभी बाद में देखेंगे आगे क्या क्या होता है।
अच्छा तो खुद की ब्रीड तैयार करना चाहते हैं?
हाँ खुद की ब्रीड अभी।
अच्छा आपकी टोटल पंजाब लुधियाना ओबराय डेयरी से खरीदी हुई है?
हाँ वही से।
आपने कभी जैसे लोग बोलते हैं कि बेंगलोर की ब्रीड लाना चाहिए,
नहीं वहाँ से नहीं परचेस किया मैंने।
वहाँ से नहीं किया है क्योंकि वो तो पास में पड़ता है, लेकिन ब्रीड आपको जो है बहुत अच्छी है।
नहीं। हाँ हाँ। लेकिन ब्रीड तो पंजाब की ब्रीड बहुत अच्छी है। हाँ।
अच्छा सर आप इसको मैनेज करने के लिए जैसे आपने लेबर बताया, कितनी लेबर बताई? दो लेबर, उसके साथ साथ आप भी वर्क करते हैं?
दो लेबर है। हाँ थोड़ा थोड़ा बहुत।
थोड़ा।
हम्म।
सुबह का टाइमिंग क्या रहता है मिल्किंग का?
मिल्किंग का साढ़े पाँच बजे सुबह का।
साढ़े पाँच बजे।
हाँ साढ़े पाँच ही।
और शाम का? दोनों टाइम अलग अलग दूध जाता है या फिर एक साथ चिल्ड करके जाता है?
नहीं नहीं अलग अलग जाता है दोनों टाइम।
अच्छा अलग अलग जाता है।
हम्म।
आपकी प्लानिंग है लगाने की, चिलिंग प्लांट?
हाँ चिलिंग प्लांट लगाना की चल रहा है अभी।
अच्छा सर इधर गायों को गन्ना भी दिया जाता है या नहीं दिया जाता है?
नहीं गन्ना नहीं देते हम नहीं देते।
गन्ना नहीं देते हैं। बताया जाता है गन्ने में कैल्शियम ज़्यादा होता है, शुगर की मात्रा ज़्यादा होने के कारण
वैसा कुछ नहीं। शुगर लेकिन वो फास्फोरस कम हो जाता है गन्ना ज़्यादा हाँ।
कम हो जाता है। बिल्कुल बिल्कुल, चांसेस बहुत कम हो जाते हैं।
फिर बाद में कंसीव रहने का चांस है कम हम्म, इसलिए नहीं देते।
सर आपने जैसे आप काऊ पर आए तो बफेलो पर क्यों नहीं गए आप?
नहीं काऊ में ही ज़्यादा हाँ इंटरेस्ट है।
आपको इंटरेस्ट है?
बफेलो का कभी काम भी नहीं किया और
अच्छा, यदि हमारे भारत के युवा अगर महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा के नए युवा अगर dairy farming करना चाहते हैं तो किन किन बातों का ध्यान रखें, dairy farming में आएँ या ना आएँ, आप किस प्रकार से उन्हें सलाह देंगे?
और dairy farming का पूरा स्टडी करके इस इस सेक्टर में आ जाए हाँ।
सेक्टर में आएँ। अच्छा, ऐसा क्यों?
और लेकिन जब लोग बोलते हैं फिफ्टी परसेंट लेकिन उतना तो नहीं रहता है। हाँ ये मेन बात है।
इतना नहीं रहता है क्योंकि एक पेपर वर्क में और एक प्रैक्टिकली में बहुत डिफरेंट होता है।
हाँ प्रैक्टिकल में बहुत अंतर रहता है हाँ।
तो आ, हमको पहले
और पूरा न्यूट्रिशन का ध्यान रखा समझ के उसमें आ जाए।
समझ। अच्छा, और कितने पशुओं से शुरुआत करें अगर dairy farming करना हो तो?
हम्म, दस पशु मिनिमम ज़्यादा हाँ।
दस पशु, और ब्रीड पे काम करें।
हाँ ब्रीड पे काम करे और खुद की घर पे तैयार करे बछड़ियाँ।
जी, देखा दोस्तों किस प्रकार से महाराष्ट्र के नए युवा dairy farming के क्षेत्र में आए। यदि आप dairy farming करना चाहते हैं तो सबसे पहले तीन बातों का ध्यान रखें। सबसे पहले अच्छी ब्रीड का चयन करें, ब्रीड के साथ अच्छी फीड का चयन करें और फीड के साथ अपने फार्म की साफ़ सफाई और पूरा मैनेजमेंट रखें। दोस्तों फार्म पर साफ़ सफाई, वैक्सीनेशन और समय समय पर पशुओं की देखभाल करना बहुत ही ज़रूरी होता है क्योंकि इससे हमारे फार्म की जो उम्र होती है काफ़ी बढ़ती है। सर आपने समय निकाला और हमारे चैनल पर आए, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
Thank you.